एक बार एक जंगल में एक कौवा रहता था गर्मी का मौसम था और बहुत गर्मी थी कोई को बहुत प्यास लगी और वह पानी की तलाश में उर गया लेकिन पास में नहीं मिला पानी की तलाश में वह बहुत ठक गया था उसने जंगलों में एक जोपड़ी देखी और आराम करने के लिए उसकी छट पर बैठ गई और जमीन पर एक बर्तन देखा वो मटके के पास गया और उसमें पानी देखा उसने इसे पीने की कोशिश की लेकिन यह बर्तन के अंदर गहरा था और पानी तक नहीं पहुंच सका बहुत कोशिश करने के बाद उसके मन में मटके में पानी का स्तर बढ़ाने के लिए छोटे-छोटे पत्थरों से घड़े को भरने का विचार आया उसने जमीन पर कुछ पत्थर भी देखे और एक एक करके उन्हें उठा कर पानी के बर्तन में फेग दिया कुछ देर बाद जलस्तर उपर आ गया उसने पानी पिया और अपनी प्यास बुझाई कहानी का नैतिक पहलू है जब चाह होती है तो राह होती है यदि आप कुछ करने के लिए द्रिण है तो आप हमेशा उसे करने का एक तरीका खोज लेंगे